नमस्कार साथियों एएसएम एकेडमी जबलपुर और iasstudytrick में मैं अमित जैन शास्त्री आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम बड़े ही अति महत्वपूर्ण प्रश्नों पर लगातार चर्चा कर रहे हैं, लगातार आप तक वीडियो आ रहे हैं और आप लोगों का रिस्पांस भी अच्छा मिल रहा है। भारी संख्या में लाइक करके, कमेंट करके हम लोगों को प्रोत्साहित कर रहे हैं। इसी तरह से हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें और एक एक प्रश्न पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे, जिससे आपको पूरा हिंदी का, hindi vyakaran का अच्छे से ज्ञान हो सके। चलिए दोस्तों, आज देखते हैं कुछ विशेष प्रश्न। पहला है, संविधान के किस अनुच्छेद में अनुच्छेद में हिंदी को संवैधानिक मान्यता दी गई है? तो आपको बता दें 343। संविधान का कौन सा अनुच्छेद है भाई जिसमें हिंदी को मान्यता दी गई है? 343, क्योंकि 343 से 351 तक भाषा के बारे में संविधान में बताया गया है, ये भी आपको याद रखना। 343 अनुच्छेद में क्या दी गई है? मान्यता दी गई है। अब बताना है कि बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? बघेली बोली का संबंध किससे है? राजस्थानी से, पूर्वी हिंदी से, या फिर बिहारी से या पश्चिमी? तो आपको बता दें पूर्वी हिंदी से, क्योंकि पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती हैं अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, ये तीन आती हैं। तो ये पूर्वी हिंदी से क्या है इसका संबंध है। जो पश्चिमी हिंदी है इसमें बुंदेली आती है, ब्रज आती है, कन्नौजी आती है, ये सब आदि भाषाएं इसमें आती हैं। बिहारी में भोजपुरी, मैथिली, मगही इसमें आती हैं और राजस्थानी में ढूंढारी, मालवी, मेवाती सब इसमें आती हैं। तो इसका भी हमें साथ में याद रखना है। अगला देखें, ऊष्म वर्ण कौन कौन से हैं? ऊष्म वर्ण कौन कहलाते हैं जिनको बोलते समय हमारे मुंह से ऊष्मा निकलती है? तो इसमें देखें सा, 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 हा, ये क्या है? ऊष्म वर्ण है। ये क्या है? ऊष्म वर्ण कहलाते हैं। अगला देखें, ता वर्ग का उच्चारण मुंह के किस भाग से होता है? ता वर्ग का उच्चारण मुंह के किस भाग से होता है? तो आपको बता दें कि का वर्ग है उसका कंठ से, चा वर्ग है उसका मूर्धा से, तालु से, और टा वर्ग है उसका मूर्धा से, ता वर्ग का होता है दंत से और पा वर्ग का होता है ओष्ठ से। तो आपको याद रखना है कि ता वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? दंत है। ता था दा धा ना। अगला देखें, मधवालय में संधि है। मधवालय में कौन सी संधि है? तो आप इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। तो आपको बता दें कि मधु प्लस आलय से मिलकर के क्या बनेगा? मधवालय। तो ऊ के बाद क्या आ रहा है? आ आ रहा है, तो ऊ का हो जाएगा वा, तो मधु का मधुआ और लय, तो यण संधि हो जाएगी। कौन सी संधि हो जाएगी? यण संधि हो जाएगी मधवालय। मधु प्लस आलय, इसका संधि विच्छेद होगा।
अगला देखें, भवन में संधि है। तो दोस्तों हमने इसको बताया था कि जब तीन अक्षर हों और कोई भी उसके ऊपर मात्रा ना लगी हो, ना ए की, ना ई की, ना आई की, कोई भी मात्रा ना हो, केवल तीन अक्षर हो, तो उसमें कौन सी संधि होती है? वो है अयादि संधि। इसको तोड़ेंगे कैसे? तो भो प्लस अन, भो प्लस अन से भो का हो जाएगा भव और अन इसमें मिल जाएगा, तो क्या बन जाएगा? भव अन। इसका संधि विच्छेद हो जाएगा, भो प्लस अन भवन अयादि स्वर संधि हो जाएगी। देखिए अगला देखें, चलती शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो इसको अपन तोड़ देंगे, चा चलती, देखें चल प्लस ती ऐसे होना चाहिए, तो क्या बन जाएगा? चलती बन जाएगा। तो हमें इसका उत्तर याद रखना है कि चलती में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? ती। चल मतलब होता है चलना, ती प्रत्यय से क्या हो गया? चलती। ये हमें याद रखना है। अगला देखें, निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग है। निर्वाह में तो इसको हम तोड़ेंगे तो आ जाएगा निह प्लस बाह, तो क्या बन जाएगा? निर्वाह। और यहाँ पर व्यंजन संधि भी निर्वाह शब्द में, ये भी याद रखें। और निह उपसर्ग है, कौन सा है? निह। नी विसर्ग का हो जाएगा, ये जो विसर्ग दिया है इसका हो जाएगा रा, तो ऊपर रेफ लग जाएगी, तो निर्वाह यहाँ पर बन जाएगा। अगला देखें, निम्न विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तत्सम जो संस्कृत भाषा से सीधे के सीधे हिंदी में प्रयुक्त होने लगे हैं वो कौन है? तत्सम कहलाते हैं। तो देखिए इसमें दुखी दिया है, ये नहीं है, दयाल भी नहीं है, दुगना भी नहीं है, दक्षिणा, ये क्या है? तत्सम शब्द कहलाता है। ठीक है, अगला देखें, कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? जातिवाचक देखें कौन सा नहीं है। जवान जातिवाचक है, बालक भी जातिवाचक है, मनुष्य भी सुंदर नहीं है। सुंदर जातिवाचक नहीं है, एक गुणवाचक संज्ञा है, क्योंकि किसी की सुंदरता उसका क्या है? गुण है। तो मनुष्य जातिवाचक है, बालक है और जवान है, वो संज्ञा है कौन सी कहलाएगी? यहाँ पर जातिवाचक संज्ञा हो जाएगी। अगला देखें, आज देश में हरिश्चंद्र की कमी है, या ऐसा हरिश्चंद्रों की कमी है। रेखांकित शब्द का संज्ञा बताएं। तो हरिश्चंद्र वैसे है तो व्यक्तिवाचक, लेकिन चूंकि यहाँ पर आज देश में हरिश्चंद्रों की कमी नहीं है, मतलब क्या है यहाँ पर उसकी बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? जाति की। हरिश्चंद्र भी आ जाता, कई बार जयचंद लिखा आता, हरिश्चंद्र से मतलब सत्यवादी लोग की कमी नहीं है। तो यहाँ पर हरिश्चंद्र किस रूप में प्रयुक्त हो रहा है? जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयुक्त हो रहा है। निषिद्ध का विलोम है। निषिद्ध मतलब होता है निषेध करना, तो इसका विलोम हो जाएगा विहित। विहित मतलब आरोपण करना, निषिद्ध करना नहीं, विहित मतलब आरोपण, तो इसका विलोम ही हो जाएगा। अथ का विलोम होगा। अथ का होता है, अथ मतलब अब शुरुआत जब करते हैं तो अथ कहते हैं, और जब समाप्ति करते हैं तो उसको कहते हैं इति। तो अथ का विलोम क्या हो जाएगा? इति। इस बात का याद रखें, आपको अर्थ पता होना चाहिए तो आप अच्छे से विलोम शब्द कर पाएंगे। अगला देखें, जिसके पास कुछ ना हो, जिसके पास कुछ भी ना हो उसको कहते आकिंचन।
आकिंचन क्यों कहते हैं उसको? क्योंकि ना किंचनम इति आकिंचनम, जिसके पास किंचित मात्र भी नहीं है, मतलब जिसके पास कुछ भी नहीं है, तो वो उसको क्या कहेंगे? आकिंचन। इसके अर्थ याद रखें, आप इसको ध्यान से सुने, पूरे वीडियो को देखेंगे तो निश्चित आप कभी भी ये आंसर भूलने वाले नहीं है। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दें और कमेंट में बताएँ कि आपको ये क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं। चलिए अगला देखें, निम्न में से सोना शब्द का पर्यायवाची है। तो सोना देखें आप, कनक को भी सोना कहते हैं, कंचन मतलब भी सोना होता है, हेम मतलब भी सोना होता है। तो सोना शब्द के पर्यायवाची मतलब सभी हैं, कनक, कंचन, हेम, इनका आपको याद रखना है। और देखें, तरंग तुरंग शब्द युग्म का सही अर्थ है। शब्द युग्म पूछे जाते हैं। शब्द युग्म क्या कहलाते हैं? जो उच्चारण में समान होते हैं लेकिन अर्थ जिनके अलग अलग होते हैं। तो तरंग मतलब क्या होता है? लहर होता है। तो आप देख लें लहर किसमें दिया है, सबसे पहले दो में दिया है। इसका तुरंग मतलब होता है घोड़ा, तो ये बी दो नंबर का सही हो जाएगा। तरंग मतलब लहर और तुरंग मतलब घोड़ा, इसका याद रखना है। अगला देखें, भविष्य का हल हल भूत जानता है, कैसा वाक्य है? भविष्य का हल भूत जानता है, कैसा वाक्य है? प्रश्नवाचक है कि आज्ञावाचक है, संकेतवाचक है कि विधानवाचक? तो आपको बता दें संकेतवाचक है, क्योंकि यह संकेत दे रहे कि जो भविष्य का हल है वो कौन जानता है? भूत जानता है। तो ये क्या दिया जा रहा है? संकेत दिया जा रहा है। अगला देखें, निम्न में से मुहावरा नहीं है। आप यदि प्रश्न को अच्छे से पढ़ें या एक दो बार पढ़ते हैं तो उत्तर अपने आप समझ में आता है, इसलिए कभी भी प्रश्न को पढ़ने में जल्दबाजी नहीं करना चाहिए। देखें, निम्न में से मुहावरा नहीं है। आ बैल मुझे मार, ए नहीं है, क्योंकि ये क्या है? लोकोक्ति है। बाकी अक्ल का दुश्मन, हाथ पीले करना और तूती बोला। मुहावरा जिसका कोई विशेष अर्थ निकला है वो क्या है? मुहावरा है। लोकोक्ति क्या है? जो लोक में पहले से उक्ति चली आ रही है, जो किसी कथन के साथ बोल दी जाती है, वो क्या है? लोकोक्ति। अब देखें, उत्पत्तिवाद के प्रवर्तक कौन है? बाद भी पूछे जाते हैं काव्य शास्त्र के अंतर्गत, जब भी काव्य शास्त्र किसी के सिलेबस में होता है, क्योंकि ये क्वेश्चन हर पेपर के सिलेबस में से लेकर के लिए है, जिससे आपको कोई भी आप एग्जाम दें जिसमें हिंदी पूछी जाए तो आपको ये सब कुछ मिल जाए। तो देखिए, उत्पत्तिवाद के प्रवर्तक हैं भट्ट लोल्लट। कौन है उत्पत्तिवाद के प्रवर्तक? भट्ट लोल्लट हैं। ये याद आपको याद रखना है। इसमें दिया है आचार्य शंकुक दिया, तो ये शंकुक जो है वह किसके प्रवर्तक हैं? इसको भी याद रखना है, यह अनुमतिवाद के प्रवर्तक हैं। अगला देखें, रसात्मकम वाक्यम काव्यम, यह परिभाषा कितनी किसने दी? वेरी इंपॉर्टेंट परिभाषा अक्सर पूछी जाती है, आचार्य विश्वनाथ ने दी है। विश्वनाथ ने परिभाषा कहाँ लिखी? तो उनका ग्रंथ है प्रसिद्ध साहित्य दर्पण, उसमें आचार्य विश्वनाथ ने रसात्मक वाक्यम काव्यम परिभाषा लिखी है। अब देखिए अगला प्रश्न, चौपाई कैसा छंद है? तो चौपाई को आपको बता दें कि उसके प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएँ होती हैं, मतलब सम मात्राएँ होती हैं सभी चारों चरणों में। तो ये कौन सा छंद हो जाएगा? सममात्रिक छंद हो जाएगा, क्योंकि सोलह सोलह मात्राएँ प्रत्येक चरण में है, चारों चरणों में। तो कैसा है? सममात्रिक। विषम मात्रिक किसको कहते हैं? जिसके मतलब चारों चरणों में विषम विषम मात्राएँ हो। अर्ध सममात्रिक जिसके पहले और तीसरे चरण में ए, मतलब अलग मात्राएँ हो और, और दूसरे और चौथे चरण में अलग। और वार्णिक छंद जिसमें वर्णों की गणना की जाती है वो कौन है? वार्णिक छंद कहलाते हैं, जैसे मालिनी, मंदाक्रांता, ये सब कुछ। अगला देखें, भारत के कितने राज्यों की राजकीय भाषा हिंदी है? ये भी हमें याद रखना है, भारत के कितने राज्यों की राजकीय भाषा। राजकीय भाषा मतलब जो प्रशासनिक कामकाज की भाषा होती है उसको राजभाषा या राजकीय भाषा कहते हैं। ठीक है, तो ये कितने राज्यों की? दस राज्यों की, जिसमें आ रहा मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, हरियाणा और भी ऐसे कई राज्य आते हैं। अगला देखें, अर्धस्वर कहलाते हैं या या वा या दोनों। तो दोनों या और वा को क्या कहते हैं? अर्धस्वर। ये याद रखना है, इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। या और वा क्या है? अर्धस्वर है, ये भी याद रखना है। चलिए अगला देखें, सा का उच्चारण स्थान है। तो आपको इस सा का बता दें, उच्चारण स्थान है तालु। तीन प्रकार के सा होते हैं, एक ऐसा सा होता है, एक ऐसा होता है, एक षटकोण वाला होता है, जिसको हम षटकोण वाला कहते हैं। तो आपको बता दें, ये तो है तालव्य सकार, क्योंकि तालु से उच्चारित होता है, और इसको जो सागर वाला ये सा है इसको बोलते हैं दंत सकार, क्योंकि ये दंत इसका उच्चारण स्थान, दोनों दांत मिल जाते हैं जब इसको बोलते हैं। और ये षटकोण वाला जो तीसरा सा है ये है मूर्धन्य सकार, क्योंकि जब इसको बोलते हैं तो हमारी जीभ ऊपर टच होती है बिल्कुल मूर्धा में, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? मूर्धन्य सकार। तो तीन प्रकार के सा होते हैं, ये आपको तीनों अलग अलग याद रखने हैं। ठीक है, शक्कर वाला सा कौन सा है? तालव्य सकार है। दंत सकार कौन सा है? सागर वाला ये सा दंत सकार है। और ये षटकोण वाला सा कौन सा सकार है? मूर्धन्य सकार। ये आपको याद रखने हैं। अगला देखें, वाच्य कितने होते हैं? तो वाच्य आपको बता दें तीन होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। जहां पर कर्ता की प्रधानता होती है वहां पर कर्तृवाच्य होता है, जहां पर कर्म की प्रधानता होती है वहां पर कर्मवाच्य होता है, और जहां पर ना कर्ता की प्रधानता हो ना कर्म की प्रधानता हो वहां पर भाववाच्य होता है। तो तीनों हमें ये वाच्य भी याद रखने हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने कुछ विशेष प्रश्नों पर चर्चा की और लगातार ऐसे प्रश्न आपके लिए आते रहेंगे। यदि हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो रेड कलर में सब्सक्राइब जहां पर लिखा है उस पर क्लिक कर दें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे हमारे आगे वीडियो आप तक पहुंचते रहें। और पहले भी हमारे वीडियो आ चुके हैं ऐसे प्रश्नों पर जो बिल्कुल इंपॉर्टेंट हैं, हर परीक्षा में पूछे ही जाते हैं, तो आप हमारे चैनल में जाकर के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं और अपनी हिंदी को बड़े अच्छे तरीके से आप कंप्लीट कर सकते हैं। अगले वीडियो में पुनः मुलाकात होगी, कुछ ऐसे ही विशेष प्रश्नों पर हम सभी विस्तार से चर्चा करेंगे, जिससे एक प्रश्न के अंतर्गत आप दो दो तीन तीन आपके जो फैक्ट हैं वो क्लियर होते जाएं। नोट्स बनाना चाहें तो आप नोट्स भी बना सकते हैं, क्योंकि हम लोगों ने स्वयं हमारी टीम ने इन क्वेश्चन को तैयार किया है, जो अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाने की जिनकी उम्मीद है और जो आपके लिए बहुत उपयोगी हो सकते हैं वो क्वेश्चन है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें और इसी तरह हमसे जुड़ते रहें। जय।